पर ए और बी दो मैट्रिसेस दे रखी है, लेकिन दोनों के साइज़ के बारे में कुछ नहीं बताया गया है। यहाँ पर कहा है कि ए प्लस बी और प्रोडक्ट ए बी दोनों ही एग्जिस्ट करते हैं, तो ए प्लस बी किस केस में एग्जिस्ट कर सकता है जब दोनों ही सेम टाइप के हों, यानी कि सेम साइज़। अगर matrix का साइज़ ए का m बाई एन है और बी का भी साइज़ m बाई एन है तो सम डिफाइन हो सकता है। लेकिन प्रोडक्ट के लिए ज़रूरी है कि सेम टाइप के साथ साथ वो दोनों स्क्वायर मैट्रिसेस भी हों, क्योंकि मान लीजिए अगर matrix का साइज़ टू बाई थ्री है और बी का साइज़, matrix ए का साइज़ जो है वो टू बाई थ्री और बी का साइज़ भी टू बाई थ्री है, तब प्रोडक्ट यहाँ पर डिफाइन नहीं होगा। ये कब डिफाइन होगा? जब दोनों ही सेम साइज़ के हो जाएं, यानी कि दोनों स्क्वायर भी हो जाएं। स्क्वायर होने के लिए यहाँ पर एन बाई एन और बी को भी एन बाई एन होना पड़ेगा। उस केस में दोनों ही यहाँ पर प्लस भी और प्रोडक्ट भी डिफाइन होंगे। इस तरह ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट होगा।